हाई फ्रेंड्स आप लोग कैसे हैं मुझे आशा है मुझे अमीद ही कि आप सभी लोग ठीक हैं फ्रेंड्स आप सभी का विलकम हैं स्वागत है इस्तिक्बाल टेक्निकल फरीग चैनल पे आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप आधार कार्ट के साथ आपको कटाना पड़ेगा तभी आप अपना आधार कार्ट के साथ पेंट कार्ड को लिंक कर सकते हैं नहीं तो नहीं कर सकते हैं तो दोस्तों आज की वीडियो में ने आपको यही चीज़ बताऊंगा के आप अपना चालान कैसे कटवाएंगे आप अपना चालान कैसे भुक्तान करेंगे पेनल्टी चार्ज कैसे पे करेंगे जी हाँ दोस्तों इस वीडियो में आप यही चीज़ सीखेंगे कि आप जो है ना E-Pay Tax Payment कैसे करेंगे E-Pay Tax Payment आप कैसे जो है ना Successfully कर पाएंगे तो दोस्तों अगर आपको जानना है सीखना है समझना है वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखिए देखने के बाद अच्छा लगए पसंद आए लाइक करें चैनल को सबस्क्राइब नहीं किये तो अभी कर लें बेल बटन के ओपर किलिक करके अधरकाद और पेंकाड रिगार्डिंग कुछ भी अगर आपको जो हैना सीकना है समझना है तो आप मुझे कमेंट जरूर कर सकते हैं जैसे आपके आधरकाद के साथ पेंकाड निक है या नहीं है इसके बार में कैसे मालूम करें कैसे पता करेंगे इसी तरह से आज का ये जो वीडियो है, आज का ये जो टापिक है कि आप जो हैना अपना चालान कैसे कटवाएंगे, अपना पेनल्टी चार्ज कैसे पे करेंगे, अपना ये पे टैक्स पेमेंट कैसे जो हैना आप सक्सेस्फुली कर पाएंगे, इन सब चीजों के बारे में तो आप मुझे comment करें या फिर आप जो हना अपना जो मुबाइल नंबर है WhatsApp नंबर है comment करें या फिर मेरे से आप contact करें मेरे अकान्ट डिडिल्स आपको मीरे इस व्यूडियो के description में आपको मिल जाएगा WhatsApp करें, message करें, तो चलिए दोस्तो आज का व्यूडियो topic और title की हिसाब से, मैं आपको यही चीज़ बताऊंगा, कि आप अपना चालान कैसे टटाएंगे, आप अपना penalty charge कैसे पे करेंगे, आदार कार्ड और pen card को link करने से पहले, तो चलिए आज का व्यूडियो शुरू करते ह और आपको आगे का process completely बताते हैं, तो दोस्तो आदार कार्ड के साथ pen card को link करने के लिए, सबसे पहले आपको एक हजार का चालान कटाना पड़ेगा, एक हजार का चालान सबसे पहले आपको भरना पड़ेगा, दोस्तो यह अभी जो है ना, आदो तिन महीने से यह notification और यह update आया हुआ है, जब तक आप एक हजार का penalty नहीं भरेंगे, जब तक आप अपना एक हजार उपए पे नहीं करेंगे, एक हजार रुपीय जुर्मानी के तोर पर भुकता नहीं करेंगे, तब तक आपका आदर कार्ड के साथ pen card लिंक नहीं होंगा, तो दोस्तो आज के विडि इंकमटेक्स.gov.in सर्च बार में यहां पर टाइप करेंगे इंकमटेक्स.gov.in देखिए मैं यहां पर टाइप कर रहा हूं इंकमटेक्स.gov.in इस तरह से आप यहां पर लिख लेंगे सर्च बार में यहां पर टाइप कर देखिए इस जिगर में तो यहाँ पर इस तरह से लिखने के बाद इसको एंटर कर लेंगे, सर्च कर लेंगे, income tax.gov.in, portal और उसका website आपके सामने यहाँ पर शोगत दिखेगा, यह income tax का, income tax का official website, official department, यह देख सकते आप, income tax e-filing, दोस्तो इसी वाले website को open कर लेना है, income tax department के website के उपर क्लिक करके, आप आपको जो है इसके अंदर में चला जाना है, इसको खोल लेना है, दोस्तो जैसी आप income tax का official site है, इसको open कर लेंगे, इसको खोल लेंगे, तो यहाँ पी जो है अलग-अलग options आपको दिखेगा, एक चीज को करने के लिए, एक-एक option के आपके उपर क्लिक कर सकते हैं, और यह यहाँ पर दिखेगे, एक option आपको यहाँ पर quick links मिलेगा, यह quick links में यहाँ पर e-verify return, link आदार status, link आदार income tax return, यह दिखेगे, verify your pen e-pay tax, तो दोस्तो आपको एक-जार का चालान भरने के लिए, एक-जार रुपे का penalty कटाने के लिए, एक-जार रुपे का penalty pay करने के लिए, आपको इस e-pay tax के उपर press करना है, जी हाँ दोस्तो, सही स सुनेंगे, सही स समझेंगे, जब तक आप एक-जार रुपे का penalty नहीं बरेंगे, जब तक आप एक-जार रुपे का चालान नहीं बरेंगे, नहीं कटेंगे, तो दोस्तो अब तक आप अपना pen card, other card link नहीं कर पाए तो दोस्तो आपके सामने एक next window आ जाएगा, यहां पर आप देख पाएंगे, तो दोस्तो यहां पर देख सकते हैं, यह वाला window, यह वाला page, यह वाला step आपके सामने आ जाएगा, अब यहां पर देखिए, यहां पर यह जो लिखा है, tax gainy, good afternoon, I am tax gainy, your income tax assistant, इसके उपर किल अब कोई भी help ले सकते हैं, tax के जरीए से बातचित करकी, chat करके, तो दोस्तो इसको में यहां पर यह जो cut का निशान है, इसके उपर cut करके किली करके, मैं cut कर दूँ, अब इसके बाद यहां पर देखिए, यहां पर आपको आके करना क्या है, यहां पर दो चीज आपको फिल पर गपनेको on the means, इसके और अवाले बोक्समों इसके बाक्समे मैं, इसके बाद नमबर भरते हैं, अब कि आपको Pen number इंटर लिखना बढ़ेंगा, लिखना प्no पड़ेंगा, तो तो मैं यहां पर किया कर लेता हूं? अपना जो Pen number है, वह pen number यहां पर यहां पर Plate validator नब कर आपका पैंड नम्बर इस वाले बॉक्स में जो चीज भरेंगे इस वाले बॉक्स में एंटर हो गया फिल भर दिये तो दोस्तों एकदम से इस तरह से यह जो न आ शो होगा यह सब गरीन कलर में दीखेंगा नहीं अगर आपका किसी पी तरह कुछ भी रॉंग होगा तो यहां ठाब करेंगे में आपको तका जो है यहां पर फिल करनाथ को स्कना ili q3 आप जो हैं ने आपके अधर काड के साथ लिंग कोना चाहिए और आपके साथ पैंक करेंगे में Approард कर दिया उसके बाद यहां पे continue के उपर प्रेस करेंगे यहां पर पैन नमबर और mobile नमबर एंटर करने के बाद continue के उपर प्रेस कर देंगे तो यहां पे दोस्तों आपके mobile नमबर पे OTP जाएगा OTP जाएगा verification के लिए तो यहां पर six digit जो दिगिट का जो आपके फोन नमर में, मुबाइल नमर में, SMS के थूरू, आपके पास जो जो ओडिपी जाएगा, उस OTP को यहां पे एक एक करके सही से देख के भर लेंगे, और दोस्तों यहां पर आपका फोन नमर, आपका अगर मुबाइल नमर सेम डिवाइस में है, सेम म उनमर सकते हैं, तो दोस्तों, यहां मैं इसको क्या करता हूँ, यहां में इसको क्या करता हूँ, यहां पर घुर में लेंगे le þess प्रस करेंगे, तो यह करने के लिए आपको एक हजार रुपी का चालान करने के लिए एक न्यूप बनाने के लिए नूप पेमेंट करने के लिए एक हजार रुपय का पैलल्टी चार्ज देने के लिए दोस्तों आपको करना क्या है नीचे जो continue का option है continue का button है इस continue प्रस कर देंगे continue पर जैसे की लिए करेंगे next page आपके सामने open हो जागा अब यहां पे देखें आपको करना क्या है सही से आप दिहान से देखें वीडियो को स सबसे पहला वाला option जो income tax का है यह वाला option सबसे पहला वाला इसी को चूज करेंगे और यहां पर यह जो proceed का button है इसके ओपर क्लिक करेंगे सबसे पहले वाले option पे अब यहां देखें तीन step में आपको e-pay tax का यह step complete करना पड़ेगा e-pay tax का process आपको जाना complete करना पड़ेगा तो दोस्तो तीन step में यहां पर पहला step क्या है e-detects applicable details तो दोस्तो assessment year में यहां पर पहला option assessment year है assessment year के नीचे यहां पर यह जो arrow देख रहे हैं या पर इस box में आपके लिए करेंगे तो यहां पर आपके सामने देखें 2000 जो latest है यहां कि 2023 और 2024 इस वाले को चूज करेंगे इस दोजार तइस से चोबिस उसके बाद दोस्तों यहां पर सबसे नीचे में देखें type of payment minor head यह जो type of payment minor head है इसके नीचे जो box है is insert का option है इसके ओपर click करेंगे तो यहां पर आपको कुछ मbres करना है इस वाले box में क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहां परетр SME सबसे नेचे में आपको सबसे निशे सबसे नगे पर, रिफ्ट के उपर, परेस करेंगे पर अपनेचे क्लिक करेंगे तो अपर साहे ने के बाद यहां करेंगे सबसे पहले वाला आप क्या चूस करेंगे चूप अधार के साथ पैंग करने का जो डिले हैं डिले का फीज है उस पीज के लिए यह ऑला ऑप्षन आपको जो चूस करना है सेलेक्ट करना इस वाले को तो मैंने इसको उपर क्लिक कर दिया इसको मैंने सेलेक्ट कर लिया इसको चूज कर लिया इसको चूज कर लिया उसको बाद यहां पर नीचे चाने के बाद कुछ भी नहीं करना है यहां पर सबसे नीचे जाने के बाद कुछ भी नहीं करना है यहां पर जाएंगे कंटिनू पर आपको चूज करना है किस तरह से आप 1,000 का पेड़ान चाहते हैं किस तरह से आप से एक हजार रुपे का पहली चार्जे चलाते हैं तो दोस्तों आप उस नेट विंग जो को यहां पर चूज कर लेंगे जैसे एकसिस बैंक अगर आपका है और आप नेट विंग चलाते हैं तो आप इस वाले को से लेगे के एंडरा बैंक, HDFC बैंक, ICIC, IE और यहां पर कोटक महिंदरा बैंक, Punjab National Bank और इस टेट बैंक आफ इंडिया तो दोस्तों अगर आप नेट वैंक थुरू यूज करना चाहते हैं अगर आप कटाना चाहते हैं अपना प्यमेंट करना चाहते हैं तो यहां पर इस टेट बैंक आफ इंडिया या जो भी बैंक का आपके पास net banking है वह आप छेकर लेंगे चूस कर लेंगे और दूसरा option करना देखें डूसरा अप्ष्य कांप'D करना चाहते हैं एक हजार रुपीय का पेमेंट करना चाहते है जो दोंस्तों यहां तो ग्र्यकर चूस कर लेंगे जिस भी बैंक का आपक कांई है पहले उस कर देंगे दोस्तों यहां पर से नीच आएंगे तो यहां पर देखिए अगर आपके पास दूसरा कोई बैंक है तो आप यहां पे चूस कर सकते हैं दोस्तों फिलाल के लिए करेंगे डेटिट करेंगे हैं इसके साइव दूसरा कोई फिलाल शल्तों कर 108 ही के सी थे इनको यहां पर तुछ पर प्रिफिंगे यहां पर अपना अबना इडेंद कर सकेुद आपको यहां पर आने के बाद कुछ भी नहीं करना है, जो जो भी चीज मैं आपको बताया, सारे चीज सेम्ट उसी तरह से आपको करके आना है, और करके आने के बाद यहां पर आने के बाद कुछ भी नहीं करना है, आपको पे करना है, तो यहां पर प्रेस करना है, अगर आप भून करेंगे वाद में चलिए करना चाहते हुआ होला नोड़ दOOOO बाद में पे हूंच उन्क पर मैं प्रेस कर दिया। तो सजल के युष्छ सब्सक्राक्राट डिया हुआ हुआ हैुआ सब्सक्राट ंचरें Prophet 9, 10, 11, 12 12 14 14 दो यहां यहां पर diamonds दिया हुआ है तो आप एक लिए पढ़ना चाहें पढ़ सकते हैं, आप पढ़नेंगे, उसके बाद दोस्तों पढ़ने के पढ़ने के पढ़ने के पढ़ यहां पे यह देखे, I agree, यह यह जो terms of conditions है, terms and conditions है, वो आप यहां पे अगरी कर लेंगे, उसको यहां पे आप क्या कर लेंगे, तो accept क जगे सकते हैं आपको यहां पिर अकांट नंबर वेलिडिशन आपको यहां पी आपका जो खाता अंक्या है तो Ֆाता संत्या आप्प successes argentina 35 और तीस देखें मैंने अपना खाता संगी यहां पर एंटर कर दिया यहां पर मेरा जो खाता नंबर है यहां पर मैंने इस तरह से same to same भर दिया, अब यहां पर account number और यहां पर ea capture code को इस जग में fill करने के बाद भरने के बाद, यह जो proceed का button है, proceed का option है, proceed को पर click करेंगे, जैसी आप proceed को पर click करेंगे, आपके सामने next page आप open हो जाएगा, अब यहां पर देखिए क्या है, enter high security password, या जैनी कि OTP जाएगा, उस OTP को आपको यहां पर fill करना भरना है, वाइचन से अगर आप क्या पास OTP ना गया हो, नहीं अगर जाए, तो दोस्तों यहां पर recent OTP का option है, recent OTP के उपर click करेंगे, आप दुबारा से OTP, दुबारा से high security password भेज सकते हैं, दुबारा से SMS के तरू यहां पर एक एक करके सई से fill कर देंगे, भर देंगे, तो दोस्तों देखिए मैंने अपना OTP है, वो OTP यहां पर एक करके फिल कर दिया, अब OTP इंटर करने के बाद, ऊपर से निशाएंगे, ऊपर से निशाएंगे, तो यहां पर देखिए, confirm का जो बिटन है, confirm का जो option है, इस confirm के ओपर क्लिक कर देंगे, confirm के ओपर जैसी प्रेस करेंगे, तो आपके सामने आपको debit card चूज करने के लिए यहां पर बोला जाएगा, तो दोस्तों यहां पी जो debit card है, जो first वाला, active debit cards, यहां पर जो भी आपका active debit cards है, वो यहां पर शोगा इस तरह से, और अगर आपक इसको क्या करेंगे आप चूज करेंगे इस तरह से सेलेट करेंगे उसका यहाँ पे इंटर करेंगे और जो भी एटियाप काट के ऊपर डेविट काट के ऊपर जो भी आपका नाम है या इंटर करेंगे तो आपका बोफिल डियाएं अंगर करेंगे तो जोूसरा करेंगे आपका एंटम नंबर झोई देकां डिपके आप करेंगे और फिरसे आ刺 clicked recalled गो यहां यहां पिल करेंगे यहां पर एंटर करेंगे तो दोस्तों एक ही और करके आप इस Case से लिए खिख्यूब को यहाँ इस तरह से लिए ठीक, देखिए मैं बता रहाँ आपको निश करने इस क्या टब्ण करेंगे तो यहाँ पर क्लेज़ा पर क्लिकए ऐसी क्लिक करेंगे तो आपके समयं यहाँ पर your debit card validation is done देखिए यहाँ पर क्या लिखा है your debit card validation is done please continue to complete the transaction अब करने कि आपको आपका debit card का validation है आपका debit card सही है या गलत है यह चीज़ आपका जो है चेक हो गया वेरिफाइ हो गया अब वेरिफाइ जो हो गया आपको पेमेंट करना है एक हज़र रुपय का चालान भरना है तो एक हज़र रुपय का चालान भरने के लिए यहाँ पे देखिए सारे चीज़े please verify your card details to pay Central Board of Direct Taxes तो दोस्तों यहाँ पे देखिए सारे चीज़े यहाँ पे शो हो रहा है आपके card के regarding जो भी चीज़े हैं यहाँ पे दिख रहा है यहाँ पे शो हो रहा है अब यहाँ पे आने के बाद तो आपको करना क्या है दोस्तों कंफर्म के उपर किलीक करना है आप यहाँ कैसे सभी से और प्ड़ल के और तो यहाँ पे पनल टीSearch PAN उसके बाद CRN नंबर यहाँ आपको यहाँ पर शो रहा है देख सकते हैं आपका CRN नंबर क्या है असेस्मेंट यह तो सारी चीज़ यहाँ पर देख लिए देखने के बाद यहाँ पर ओप्षन है आपने 1000 रुपय का CRN पर दिया हैं इस तरह से आप 1000 रुपय का CRN पर सकते हैं इस तरह से आप 1000 रुपय का CRN चार्ज जो है इसके तो उसके एक दिन की जुए एक दिन के बाद अपने चालान भरा यह चालान का वेरिफिक्शन एक कि अधर हो गा एक दिन के अधर जब हो जाएगा तब आपको दोस्तों करना है थोड़ा सा मैं आपको ज़न और थोड़ा सा डिटील साफ बता देता हूं यहां पर देखिए इस चेकर में देखे, the challenge payment was, the challenge payment is successful, अब यह जो आपका challenge receiving है, challenge receipts है, तो अगरा आप उस challenge को download करना चाहitे हैं, तो यहाँ पर download का button है, इस download के ओपर किलए करके, आप अपने challenge का क्या करेंगे, download के लिए yourself, the challenge GUYünden partition, लोंड देंटों संप्राम का ओ्सेप्ट वीकृ में है और छान यंड वा सब्सक्रार दिकले से इस इस अपने प्रोयरा यहां से और Żieten लिए इस यज़ दोपर पर प्रसक्राइब ऑम पी अपना अभी और को आप मताता सुख बातर चालोट में यवा व एक दिन के बाद ही अपना लिंक आधार पैन को लिंक करने का प्रॉस्स आपको आपको होगा अब यह आपको आप आपकरेंगे तो आपको नहीं होगा जरो त जो लेट फीस है जो पेलल्टी चार्ज है अधर काड़ और पेंक करने का उसको आप इस तरह से बोक्तान कर सकते हैं तो दोस्तों मुझे आशा है मुझे उमीद है कि मैं आपको जो भी इनफॉमेशन जो भी डिटिल्स जो भी जानकारी आपको बताया इस एक पेल टेक्स के र लेट उनकारी बार भार भार रिपिट करके इस लिए बोल रहा हूं ताकि जो भी यह जाना जाना है उनको को सही है समझ मैं जायाए वो खुद बखुद कर सके आपने आप में आप में कांफिद्स हो सके और अपने आप यह देखिए यह पें इनकम्टेक्स प्रमेंने के त कर दें और हम फ्रेंड्स वीड्यो को शेयर करना ना बूलें और आपके मन में किसी घर्रा का कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट स्क्षिं में कट्वा दूमगा कि डूंगा च्रफ यह 학 मैंð 250łości कॉण तरह से उसके बाद एक दिन के बाद आपका अधरकाड को लिंक करने का भी प्रोसस मैं आपको तरह को मेरे जरीय से अधरकाड का लिंक करने का पुरी तरह से हमस्ते हैं चलान कटाने का हूं मुझे कमेंट करें मुझे आप इंफोर्मेशन में बेज नमबर युगर आप मुझे में एक पुझागी करें अपनी हिसाब से जो भी करना चाहें कर सकते हैं तो चलिए तो मुझे अशाई मुझे अच्छा लगा पने लाइक पर करना ना बोलें और आपके इमन में किसी भी तरह का कोई भी सवाल है तो आपके कमेंट श्रेक्शन में कमेंट करके जरूरू बताएं तो चलिए फिर में लेंगे निश्टी वीडियो में तब तक लिभाई वाई वाई बेश्ट आफ लेक्स को थेंक्यू वेरी मच